गुड मॉर्णिंग दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं वो इसे चात्रे वन चात्रा हैं जो टेंथ क्लास इस बार फाइनल बोट एक्जाम देना चाहा रहे हैं दोज़र 21 में तो उन सभी अस्टुटेंटों के लिए गुड नूज है दोस्तों कि आपका साइन्स से जितन प्रवाइड करने वाले हैं तो उसके लिए वीडियो को सुरू से लेकर अंतक बने रही हैं तब जाकर कि आपका एक ये कुशन अच्छे तरह से याद हो जाएगा ता यह दोस्तों वीडियो को स्टाट करते लेकिन उससे पर आप सभी बताते हैं इस चांट पर पहली वाज कि नीमन जैसा ही बोल दिया जाए कोस्चन में तो आपको सिर्फ आप्सन से मतलब रखना है तो इसका राइट एंसर जो होगा ऑप्सन नमर शी हो जाएंगे क्या हो जाएंगे पारा अर्चालक कौन है पारा याद रखेगा दोस्तों यह सब इंपॉंटेंट कोस्चन है जो जो भी छाथ छात्रा हैं जो 21 का फाइनल बोड एक्जाम देना चाते हैं वह रेगलर क्लास कर सकते इस चाल के माध्यम से तो दोस्तों तीसर नम प्रस्ण है बिधुत परतिरोध का मात्रक क्या है ओम है परतिरोध यहनिकी रुकावट परतिरोध मतलब होता है रुकावट तो उसका राइट अंसर अप्शन नमर C ओम हो जाएंगे जी हाँ दोस्तों जो भी है श्ट्यूएंट पढ़ना चाहते है रेगलर उसके लिए श्यांत पेस बने रणा होगा चौथा नम प्रस्ण है बिधुत धारा का मात्रक होता है बिधुत धारा का मात्रक होता है क्या ह तीरियोदोग को स्रेनी करम में जोडने पर सम्तुल्य परतिरोध होगा सम्तुल्य परतिरोध पूछा गया है जी हाँ दोस्तों सम्तुल्य परतिरोध जो होगा वो होगा 6 ओम कितना ओम होगा 6 ओम राइट एंसर डी हो जाएंगे जी हाँ दोस्तों एक एक कोशन अगर आप याद करते हैं तो आपका concept clear हो जाएगा जिससे आपका metric exam असानी पुर्वक निकल जाए तो देखे छठा नमर जो प्रस्ट बोला जा रहा है विवांतर का SI मातरक क्या है विवांतर का SI मातरक बोला गया है तो विवांतर का SI मातरक क्या है बोल्ट है राइट एंसर D हो जाएगे विवांतर कैसा है मातरक बोल्ट चलिए देख लेते हैं अगला question देखे शातमा नमर जो प्रस्ट बोला जा रहा है विवांतरक है विवांतरक क्या होगा बोल्ट होगा राइट एंसर B हो जाएगे दोस्तों एक एक question याद कीजिए concept clear हो होगा तंतु का परतिरोध पुछा गया है सौ वार्ट एने की 220 बोल्ट के बिधूत बल्ब के तंतु का परतिरोध क्या होगा क्या होगा चार्श्ट चौरासी ओम फोर एटी फोर ओम राइट एंसर B हो जाएगे दोस्तों इसके बाद आपका बैलोजी का चेप्टर लेकर क आते रहेंगे तो देखे नाइथ नमर जो प्रस्ट बोलो जा रहा है तंगस्टन निमलिखीत में से किस ता पर पिघलता है यहां पिघलता लिखाएगा दोस्तों तंगस्टन निमलिखीत में से किस ता पर पिघलता है यानि कि कितना टेंप्रेचर पे टंगस्टन पिघलन स्टार्ट हो जाता है तर टेमप्रेचर कितना चाहिए पैंतिस सो डिग्री सेल्सियस आप्सन नमर सी हो जाएंगे पैंतिस यहां दोस्तों कंसेप्ट किलिए हो जाएगा अब्जेक्टिव कोशन याद करने से तो जो भी स्टुट्ट इससाइगा पहली बार विजिट कर रहे तो बितुर्ष सक्ति का मात्रक्ष क्या है। जाएंगे हैं। 17 प्रति रोध का साइं मात्रक वहम है। इंआ हैंने डैंट्स्थ इस २ चल्शन याद करते चलिए। परेगलर क्लास करने के लिए व lubrication करना होगा तो कौन के वाई बार वोल्ट की वा shore तो अंतर के दो बिंदुओं के बीच दो कूलम आवेस को ले जाने में कारिक किया जाता है यहां कि कितना कारिक किया जाता है तो उसको जूल में बताना है यहां क्या बोलो गया 12 वोल्ट किसके बीच दो कूलम आवेस तो इसको मल्टिप्लाई कर देज़े डाडेक्ट तो बा बिधुत बाहक बल का मात्रक होता है तो क्या होता है बोल्ट होता है राइट एंसर बी हो जाएंगे एक कोशन याद किजिए कि आपका कंसेप्ट किलियर हो जाएगा इसका अल्पतमांग है तो इसको एंपियर में बताना है तो अल्पतमांग जो हो जाएंगे यह हो जाएंगे चली आगे देख लेते हैं देखिए आवेस का इसरे मात्रक होता है तो अवेस का जो जो आपर होता है कुलंब होता है राइट एंसर डी हो जाएगे दोस्तों साइनस से जितने सारे चेप्टर बनते हैं उससे इंपनेंट कोशन हम हरएं वीडियो के माधियम से प्रवाइड करते रहेंगे तो इसके ल प्राज being